Hi friends, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे। और यहाँ पे मैं breakfast की तैयारी कर रही हूँ, इसीलिए एक कढ़ाई बिठाया है और उसके अंदर तेल डाल दिया है। मैं बना रही हूँ फ्राइड राइस, जो कि मेरे कल के बचे हुए चावल थे, उसी से बना रही हूँ। और तेल गर्म होने के बाद मैंने इसमें एक अंडा डाल दिया। अभी अंडे में थोड़ा सा नमक डाला है और अभी अंडे को मैं भुर्जी बनाऊंगी ताकि बाद में फ्राइड राइस में हम उसे यूज़ करेंगे।
तो फ्रेंड्स, अभी बज रहे हैं सुबह की नौ और मैं अभी से ब्लॉगिंग शुरू कर रही हूँ और अभी मैं breakfast बना रही हूँ। उसके बाद मैं लंच बनाऊँगी और लंच में क्या बनाऊँगी वो आप लोगों के साथ वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो आप लोग एंड तक मेरी वीडियो देखना। तो फ्रेंड्स, ये मेरी पहली ब्लॉग है और मैं आप लोगों के साथ मेरी लाइफस्टाइल में क्या बनाती हूँ, क्या कहाँ जाती हूँ, ये सब कुछ शेयर करने की कोशिश करूँगी। और आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहना ताकि मैं और वीडियो डाल सकूँ। तो चलिए, मेरी एक बुर्जी जो वो बन चुका है, उसको मैं एक साइड में रख के यहाँ पे मैं थोड़ा सा तेल डाल के प्याज दे दिया। अभी प्याज को मैं लाल लाल करके फ्राई कर लूँगी। तो देखिए, प्याज फ्राई होने के बाद मैं उसमें बाकी सब कुछ डालूँगी, तो आप लोग देखते रहिए। अभी ये प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है और इसमें मैं अभी चावल ऐड करूँगी। चावल को मिक्स करने के बाद मैं इसमें कुछ बॉयल छोले थे मेरे पास, वही ऐड करूँगी। अभी इसमें जो एग भुर्जी है वही ऐड कर दूँगी और अभी फ्लेम हाई करके मैं उसको थोड़ी देर पका लूँगी। फ्राइड राइस जो बन के तैयार हो चुका है, अभी मैं इसमें कुछ हरा धनिया हरा मिर्चें ऐड करूँगी और ताकि तीखा ना निकले ज़्यादा।
तो गाइज़, अभी ग्यारह बज रहे हैं सुबह की और हमारा नाश्ता हो चुका है। अभी ये chicken काट के मैं इसी का एक recipe बनाऊंगी। आई होप आप लोगों को अच्छा लगेगा।
एक्चुअली बहुत सारे लोग कैंची से या चाकू से chicken काट लेते हैं। मैंने कभी काटा नहीं है और आगे शायद काट सकती हूँ। वैसे तो हम मार्केट से काट के ले आ सकते हैं, लेकिन उनका जो पीसेस है वो मुझे इतना अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं खुद ही काटने की कोशिश करती हूँ। आप लोग शायद सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ पे बैलन लेके क्यों बैठी हूँ। एक्चुअली मेरे पास वो हड्डी तोड़ने की कुछ भी नहीं है तो मैंने सोचा इस बैलून से मैं मारूँगी और टूट जाएगा तो इसलिए उसको लेके बैठी हूँ।
एक एक करके मैंने सारे chicken काट लिए और इसके बाद मैंने chicken को पानी से भिगो के 10 मिनट तक रखा ताकि सारा जो ब्लड है वो निकल जाए। अभी जो हम खाना बनाने की प्रोसेस में चले जाएँगे, इसके लिए मैंने लहसुन और प्याज, लहसुन को छीलना बाकी था, छील के पीस लूँगी। और उसके बाद मैंने यहाँ से कुछ chicken को अच्छी तरह से धो के एक कढ़ाई में ले लिया। अभी मैं प्याज को काट के दूँगी और ये यहाँ पे लहसुन और अदरक का पेस्ट मैं यहाँ पे करीब चार पाँच चम्मच डालूँगी। मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ, सारे मसाले को chicken के साथ मिक्स करके बाद में उसको पकाने के लिए रखती हूँ। कभी-कभी बना लेती हूँ ग्रेवी बना के ऊपर से chicken डाल के अलग से बना लेती हूँ। I hope आप लोग वीडियो देख के समझ ही गए होंगे कि मैंने क्या-क्या डाला है इसमें। अभी इसको 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी मिक्स करके, उसके बाद इसको पकने के लिए रख दूँगी गैस पर। 10 मिनट बाद मैंने उसको पकने के लिए रख दिया। ये देखिए अभी वो हो रहा है और स्टीम को एकदम कम करके रखना है। अभी 10 मिनट पका लिया है और अभी chicken हाफ पक चुका है। अभी मैं उसमें एक सब्ज़ी ऐड करूँगी, पंपकिन। आज मैं पंपकिन से ही chicken बनाऊँगी।
शायद आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों ने पम्पकिन के साथ कभी chicken नहीं खाई। और मैं आप लोगों को कहती हूँ, एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा अच्छा लगेगा। अभी हम ढक्कन लगा के उसको स्टीम कम करके पकने के लिए छोड़ देंगे। करीब 10 मिनट तक हम उसको पकाएँगे और उसके बाद हम उसमें पानी डाल के ग्रेवी थिक होने तक हम उसको पकाएँ। और ये देखिए इसका फाइनल लुक, इसका ग्रेवी थिक हो चुका है। ऊपर में मैंने हरा धनिया ऐड किया है। यही तक था मेरा आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। Bye bye.